हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, प्रणाम। आप सभी का mechanical at ease YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन नेशनल कॉरपोरेशन लिमिटेड। यहाँ अप्रेंटिसेस के लिए वैकेंसी है, तो उस बारे में हम डिस्कस करेंगे। Notification for engagement of technical and non technical trade and technician apprentices. ठीक है, तो आपकी जो पोस्टिंग रहेगी वो रहेगी Western India, यानी कि पश्चिमी भारत के कुछ राज्य और केंद्र शासित प्रदेश जैसे Gujarat, Maharashtra, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Goa and Dadra and Nagar Haveli. उसके बाद हम देख लेते हैं यहाँ कौन-कौन से डिसिप्लिन में वैकेंसी है। ये आपका डिसिप्लिन कोड रहेगा और ये आपका डिसिप्लिन है। टोटल वैकेंसी यहाँ पे बताई गई है। जैसे कि अगर हम बात करते हैं mechanical, electrical, instrumentation, civil, electrical and electronics, electronics fitter, इन सब को मिलाने के बाद यानी कि 101 से 111, 101 से लेकर 111 तक अगर हम देखेंगे ये डिसिप्लिन में टोटल 212 वैकेंसी है जिनकी पोस्टिंग Maharashtra में रहेगी। इस तरीके से आप यहाँ Gujarat के लिए, Madhya Pradesh के लिए, Chhattisgarh के लिए, Goa के लिए, दादरा एंड नगर हवेली के लिए आप यहाँ देख सकते हैं। ये स्टाइफंड है, स्टाइफंड के लिए 2500 रुपये टुवर्ड स्टेशनरी, मिसलेनियस एक्सपेंसेस। अब बात आती है हमारी यहाँ eligibility criteria for discipline code 101 technician apprentices for mechanical, जो कि हमने पहले देख लिया है। उसके लिए 3 year diploma in mechanical engineering from recognised institute और university with minimum 50% marks.
in aggregate for general and OBC candidate and 45% in case of ST and SC candidates against reserved position. इसी तरीके से आप यहाँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अपनी अपनी पोस्ट के हिसाब से देख सकते हैं। आप जिस भी डिसिप्लिन में आपने डिप्लोमा या फिर आईटीआई की हुई है। किसी भी फॉर्म को अप्लाई करने से पहले उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पढ़ना बहुत ही ज़रूरी होता है, ताकि भविष्य में हमें किसी प्रकार की मुसीबतों का सामना ना करना पड़े। तो इस नोटिस को डाउनलोड करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखिए आप यहाँ selection methodology, the selection process would consist of online mode of written examination. तो आपका रिटन एग्ज़ाम होगा online. The online written test will comprise of 100 question and shall be 90 minutes duration and would mainly comprise of objective type multiple choice question आएंगे हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में। ठीक है, ये बताया गया है कितने मार्क्स के रहेंगे, सभी चीज़ें इन्होंने बता रखी हैं। www.rectt.in इस वेबसाइट पे आप अप्लाई कर सकते हैं, जो मैंने पहले बता दिया है। डिस्क्रिप्शन से आप कॉपी कर सकते हैं और इस वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं। आशा करते हैं आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।